जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel goal Indian army में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आईटीबीपी के ऑनलाइन आवेदन चल रहे हैं। अगर आपने दसवीं पास कर रखा है तो आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर दीजिएगा। इसकी फुल इन्फॉर्मेशन की वीडियो हमने कल ही अपने चैनल पर बनाई है। अगर आपने वो अभी तक नहीं देखी है तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर उसको देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं आपको इसका सिलेक्शन प्रोसेस बताने वाला हूं कि इसमें आपका सबसे पहले रिटन एग्जाम होगा या फिर आपकी रनिंग करवाई जाएगी। तो इस वीडियो को आप एक बार पूरा जरूर देखिएगा, इसमें मैं आपके सारे डाउट क्लियर कर दूंगा। दोस्तों, उस वीडियो में हमें काफ़ी कैंडिडेट कमेंट कर रहे थे कि सर इस तरह की कोई वैकेंसी नहीं आई है, सरकारी रिजल्ट पर इस तरह का कोई अपडेट हमें नहीं देखने को मिला है। तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ कि बिल्कुल ओरिजिनल वैकेंसी है। सरकारी रिजल्ट पर आपने सही से नहीं देखा, वहाँ पर इसकी अपडेट पहले से ही आ चुकी है। अगर आपको यकीन नहीं है तो उसका लिंक भी मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप देख सकते हैं। सरकारी रिजल्ट पर इसकी फुल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और वहां से आप इसका पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो साथियों, चलिए अब बिना टाइम वेस्ट के आते हैं अपना सीधे पॉइंट पर। दोस्तों, ये आपको जो है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें सिलेक्शन प्रोसेस इसका दे रखा है। इसमें दे रखा है जब आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर दोगे तो उसके बाद आपका एडमिट कार्ड जारी होगा और आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपका पीईटी यानी कि फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट के लिए जारी होगा। फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट यानी कि इसमें सबसे पहले आपका फिजिकल करवाया जाएगा। तो आपका ये डाउट तो क्लियर हो गया होगा कि इसमें पहले फिजिकल होगा या फिर रिटन एग्जाम होगा। तो इसमें सबसे पहले फिजिकल होगा। अब आता है इसमें फिजिकल में क्या-क्या करवाया जाएगा। तो यहाँ पर नीचे दे रखा है, इसमें आपका सबसे पहले रनिंग करवाई जाएगी। इसमें मेल कैंडिडेट की दे रखी है, पहले मेल इसमें पहले मेल कैंडिडेट की दे रखी है। मेल कैंडिडेट की 1600 मीटर की रनिंग होगी, साढ़े सात मिनट उनको टाइमिंग दिया जाएगा। टाइमिंग वहाँ पर पूरा मिलता है, पूरे साढ़े सात मिनट आपको दिए जाएंगे। उसके बाद लॉन्ग जंप होगी, लॉन्ग जंप आपकी 11 फीट की होगी, इसमें भी आपको तीन चांस दिए जाएंगे। उसके बाद हाई जंप होगी, हाई जंप आपकी साढ़े तीन फीट की होगी, इसमें भी आपको तीन चांस दिए जाएंगे। तो ये जो पूरा क्राइटेरिया है ये लड़कों के लिए है। अब बात करते हैं लड़कियों का फिजिकल कैसे होगा। तो लड़कियों के फिजिकल में उनकी 800 मीटर की दौड़ होगी, चार मिनट पैंतालीस सेकेंड उनको टाइम दिया जाएगा। उसके बाद उनकी लॉन्ग जंप होगी, नौ फीट की लॉन्ग जंप लगानी है, जिसमें उनको तीन चांस दिए जाएंगे। उसके बाद हाई जंप होगी, हाई जंप में तीन फीट की उनको लगानी होगी और उसमें भी आपको तीन चांस दिए जाएंगे। तो ये क्राइटेरिया गर्ल्स के लिए था। तो इस तरीके से इनका फिजिकल कंप्लीट हो जाएगा, जिसको बोलते हैं पीईटी। दोस्तों, पीईटी के बाद एक घंटे बाद ही उसी दिन यानी कि आपका पीएसटी होगा, यानी कि physical standard test. Physical standard test में आपकी हाइट नापी जाएगी, चेस्ट नापी जाएगी और उसके साथ ही आपका वेट होगा। ये तीन चीज़ें वहाँ पर आपकी करवाई जाएंगी। तो ये तीन चीज़ें आपकी कंप्लीट जब हो जाएंगी, इस तरीके से आपका पीएसटी कंप्लीट हो जाएगा।
पीएसटी होने के बाद आपका स्टार्ट होता है फ़ेज़ टू। जो कैंडिडेट पीएसटी पीईटी कंप्लीट कर लेता है, उसके लगभग एक से डेढ़ महीने बाद उनका फ़ेज़ टू शुरू होगा। फ़ेज़ टू में आपका रिटन एग्ज़ाम होगा। रिटन एग्ज़ाम के बारे में भी इसमें दे रखा है कंप्लीट जानकारी। इसमें आपके हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, टोटल हंड्रेड मार्क्स इसके मिलेंगे। इसमें चार पार्ट में आपका डिवाइड किया गया है सिलेबस को। पच्चीस पच्चीस नंबर के चार सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि पच्चीस पच्चीस नंबर के ही होंगे। तो इस तरीके से सौ क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, जिसके लिए आपको हंड्रेड मार्क्स दिए जाएंगे। तो इस तरीके से आपका इसका जो है पूरा सिलेबस रहने वाला है। इसमें सबसे पहले आपकी जीके आएगी, उसके बाद मैथ आएगी, उसके बाद हिंदी या इंग्लिश आएगी और फिर रीजनिंग से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इस तरीके से इसका पैटर्न है 25 25 क्वेश्चंस का। तो दोस्तों इसका फेज सेकंड भी आपको पता चल गया होगा क्या क्या इसमें चीज़ें आने वाली हैं। दोस्तों इसका जो एग्ज़ाम होगा वो ऑफलाइन होगा, यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। और नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो यहाँ पर कोई भी नेगेटिव मार्किंग आपकी नहीं होने वाली है, तो एक प्लस पॉइंट है आप सभी के लिए। दोस्तों जो कैंडिडेट इसके रिटन एग्ज़ाम को पास कर लेगा उसके बाद एक मेरिट लिस्ट जारी होती है। मेरिट लिस्ट आपके रिटन के एग्ज़ाम के आधार पर जारी होगी। तो इस तरीके से जिन कैंडिडेट का नाम उस मेरिट लिस्ट में होगा फिर उनको वहां पर मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। फेज़ थर्ड में आपका मेडिकल होगा। मेडिकल में आपका फुल बॉडी का चेकअप किया जाता है, जैसा कि आप सभी जानते हैं। और मेडिकल की एक अलग से वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा कि आईटीबीपी में किस तरीके से मेडिकल होता है मेल और फीमेल कैंडिडेट का। तो दोस्तों इस तरीके से आपका मेडिकल कंप्लीट करा लिया जाता है और जो मेडिकल को पास कर लेता है फिर उसको ट्रेनिंग के लिए बुला लेते हैं ज्वाइनिंग लेटर देकर। तो दोस्तों इस तरीके से आईटीबीपी में आपका पूरा सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है। दोस्तों इसमें मैंने आपको सभी डाउट क्लियर कर दिए हैं। अगर अब भी आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट में लिख दीजिएगा, हम उसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो बना देंगे। दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाएं। दोस्तों फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।